नमस्कार प्यारे दोस्तों, वेलकम, आप सभी का स्वागत है आज के सेशन में। प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब बच्चे बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है आज के सेशन। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप बिल्कुल ठीक प्रकार से सुन पा रहे होंगे। जैसा मैं क्लास की ऑडियो क्वालिटी को चेक कर रहा हूं, सब चीज़ें एकदम फाइन चल रही हैं। बेटा आप भी एक बार कमेंट करके इन्फॉर्म कर सकते हैं अगर आप तक मेरी ऑडियो और वीडियो एकदम ठीक से आ रही है, प्रॉपर वे में आप लोग सुन पा रहे हैं। तो आइए बच्चों, आज के इस बेहतरीन सेशन में प्रैक्टिस सेशन बेटा जो आप मैथ्स के पढ़ रहे हैं, गणित के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का जो कंप्लीट एक सॉल्यूशन आप लोग पढ़ रहे हैं, उस सीरीज में एक मैथ्स का और ज़बरदस्त अल्टीमेट पेपर मैं आपके लिए आज लेकर आया हूं। दोस्तों, एक दिसंबर यानी आज से लगभग 18 दिन बाद में आपका सीजीएल का एग्ज़ाम होगा और मैं ये चाहता हूं कि एग्ज़ाम में आप सब बच्चे बहुत बेहतर परफॉर्म कर पाएँ। अपने आने वाले एग्ज़ाम में आप रीजनिंग और मैथ्स का बेहद इंपॉर्टेंट पार्ट कवर करके 100% अपनी सफलता को सिक्योर कर पाएँ। इसी सीरीज़ में दोस्तों मैं आपके लिए रीजनिंग और मैथ्स के डेली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस सीरीज़ आपको करवा रहा हूं ताकि आप एग्जाम का एग्जैक्ट आइडिया ले पाएँ। दोस्तों, इससे पहले जो एग्जाम हुए हैं, चाहे वो रीजनिंग का हो चाहे वो मैथ्स का हो, कंप्लीट सबका सॉल्यूशन हम लोग करेंगे। तो आज बच्चों मैथ्स का आपको पेपर ये यूट्यूब पर प्रोवाइड करवाया जा रहा है और रीजनिंग के 25 क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट आपके अनअकैडमी की फ्री क्लास में, जिसे हम स्पेशल क्लास कहते हैं, वहां चल रहे हैं। स्पेशल क्लास का समय बच्चों सुबह आठ से लेकर नौ बजे होता है और अगली स्पेशल क्लास आपको मिलने वाली है फोर्टीन ऑफ नवंबर यानी कि मंडे को। बच्चे कल संडे है, कल की क्लास नहीं होगी बेटा। उसके बाद मंडे से आपकी क्लास लगातार इसी प्रकार चलती रहेंगी। लेकिन ध्यान दीजिएगा, कल संडे है पर यूट्यूब की क्लास हमारी होगी। कल बाकी कोई सेशन नहीं है, प्लस का या स्पेशल का नहीं है। कल केवल और केवल यूट्यूब की क्लास आपकी होगी। दोस्तों मैथ्स के इसी प्रकार के पेपर का सॉल्यूशन हम लोग पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों, बहुत टाइम लिए बिना आज का ये बेहतरीन पेपर शुरू करते हैं और आज के पेपर का सवाल नंबर एक आप सबके सामने है। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन बेटा आप सबकी स्क्रीन पर है, बड़े ध्यान से पढ़िएगा और डीआई के इस ओपनर क्वेश्चन को आप लोग ट्राई करना। पेपर का पहला सवाल ही डीआई का दे दिया। और बेटा मैं आपको बताना चाहूंगा कि एसएससी के पेपर में डीआई इजी ही आती है, बहुत डिफिकल्ट जानकारियां नहीं आती हैं। डीआई के एक एक सवाल बनेंगे, दो तीन अलग अलग प्रकार की डीआई आएंगी, लेकिन सवाल उनमें बहुत आसान, बहुत इजी होगा। कीजिए ट्राई, उम्मीद करता हूं कि सब बच्चे ट्राई कर पाएंगे।
The table below given the number of student from five different college who participated in Olympiad of five different subject during the given year. जानकारी आपको क्या बताई गई दोस्तों, नीचे दी गई तालिका में पांच अलग अलग कॉलेज के छात्रों की संख्या दी गई है जिन्होंने किसी न किसी वर्ष के दौरान अलग अलग ओलंपियाड में भाग लिया। प्यारे दोस्तों, ये कॉलेज के नाम है ए बी सी डी ई और ये सब्जेक्ट है हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस और जीके। इनके ओलंपियाड हुए थे। सवाल बहुत शानदार है। पहला आपको क्वेश्चन ये पूछा दोस्तों, दिए गए वर्ष में विभिन्न ओलंपियाड में भाग लेने वाले सी के छात्रों की रेंज, एक वर्ड यूज किया गया दोस्तों, कॉलेज सी के छात्रों की रेंज आपको चेक करनी है कॉलेज सी के, और एवरेज ज्ञात करना है कॉलेज ई का। कॉलेज ई का बच्चों आपको एवरेज ज्ञात करना है और इन दोनों का डिफरेंस चाहिए, इन दोनों का अंतर चाहिए। अब कई बच्चों के मन में डाउट ये भी आता है कि सर रेंज का मतलब क्या होता है, what do you mean by range, range का अर्थ क्या होता है। तो सुनिए बच्चों, मैं केवल और केवल एक बार सवाल को जूम कर रहा हूं आपके सामने। मैं इस कॉलेज सी की बात कर रहा हूं, कॉलेज सी। देखिए आप कॉलेज सी के डेटा को एक बार देखें तो ये है 125, ये है 80, ये 250, 150 और 120। कॉलेज सी के जो एस्पिरेंट्स हैं ये उनका नंबर है। रेंज का मतलब होता है बेटा सबसे कम और सबसे ज्यादा का डिफरेंस, मिनिमम और मैक्सिमम का डिफरेंस। तो कॉलेज सी में मिनिमम दिया हुआ है 80, मैक्सिमम दिया हुआ है ढाई सौ, ढाई सौ, दो सौ पचास। तो अगर मैं आपको सी की रेंज बोलूं कि भैया सी की रेंज बताओ क्या है, तो रेंज का मतलब होता है सर ये 250 और 80 के बीच में चल रहा है, यानी इसकी रेंज आ गई 170। रेंज का मतलब समझते हो आप सब बोले भैया इस सी की रेंज क्या है, तो आप कहना सी के सारे मान है ना 80 और 250 के बीच में है, तो इसकी रेंज आ चुकी है 170, इसकी रेंज का मान आ गया 170। ठीक बात है। अब दोस्तों ई, ई का आपको एवरेज ज्ञात करना है। देखिए एवरेज ज्ञात करने का सिंपल कंसेप्ट है, आप इनको जोड़ के 5 का भाग कर लीजिए, आप इनको जोड़ के 5 का भाग कर लीजिए। 5 2 7, 7 और 3 10, 1 आ गई हंसिल, 3 3 8 11, 11 8 19, 19 और 8 आ गए 27 का मतलब 2, 3 4 5 और 6, 670 बटे 5। आप इन सबको ऐड करेंगे और बच्चों ऐड करके, ऐड करके आप इनमें सही किया, 5 2 10 7 एक हासिल 3 2 8 10, सॉरी माफ कीजिए 660 बेटा, 660 आएगा, 660 660। ये क्या है, जोड़ना पड़ता नहीं है। एवरेज के लिए आप डेविएशन लगाया कीजिए, डेविएशन से बातें आसान रहेंगी। फिर भी आपने ट्राई किया, 660 में भाग दोगे 132 बार जाएगा, और बच्चों ई का जो एवरेज है, ई का जो एवरेज है वो आएगा 132। ई का जो एवरेज आएगा वो आएगा 132, 660 बटे पाँच, 132, और इन दोनों का डिफरेंस आ गया 38, और यही 38 आपके सवाल का उत्तर है, यही 38 आपकी बात का आंसर है। सवाल नंबर एक बेहद आसान दोस्तों, रेंज और एवरेज का डिफरेंस आपको पता लगना चाहिए, कहीं आप दोनों का ही एवरेज निकाल दो, ऐसा काम मत करना। अच्छा, ये एवरेज ज्ञात करने का कोई और तरीका भी होता है? हाँ, देखिए आप इसको समझा करो, कम से कम मान दिया है 80, अधिक से अधिक मान दिया है 180, तो कहीं ना कहीं इनके बीच में कोई संख्या मान लो। आपने मान लिया 130, आपने 130 इनका एवरेज अपनी मर्जी से मान लिया। अब आप डेविएशन चेक कर लो, डेविएशन का मतलब होता है डिफरेंस। जैसे 130 में से ये 18 कम है, 130 में से ये 25 कम है, 130 में ये 50 ज़्यादा है, 130 में ये 50 कम है, और 130 में ये 33 ज़्यादा है, सॉरी तिरपन ज़्यादा है, 53। इन सबको जो भी डिफरेंस आएगा पांच लोगों में इक्वल इक्वल बांट दीजिए। ये एवरेज ज्ञात करने का आसान तरीका हो गया, ये एवरेज ज्ञात करने का नॉर्मल तरीका हो गया। अब देखो 50 और 50 तो आपस में कट गए, 25 और 18 43, तिरपन में 43 गए 10, 10 में 5 का भाग दोगे 2, तो 130 और 2 आ गया 132। आपने एवरेज ज्ञात कर लिया 132। एवरेज के लिए हमेशा आप ये डेविएशन की थीम को फॉलो करना बेटा, जोड़कर भाग भूग करने की बजाय आसान रहता है अगर आप डेविएशन को फॉलो कर पाते हैं। तो पहले सवाल का उत्तर 38 आया। कमेंट करके सब बच्चे इन्फॉर्म कर दीजिएगा, क्या आपको सवाल नंबर एक क्लियर हुआ, क्या एक नंबर सवाल का बेसिक आइडिया आपको आया क्या? अगर सब क्लियर है तो सवाल नंबर दो की बात कर लेते हैं। ये भी आपके लिए बच्चों एवरेज का ही सवाल है, ये भी आपके लिए एवरेज का ही सवाल है। और बच्चों ये क्वेश्चन भी मैं आपको दोनों प्रकार से ही बता दूंगा, बेसिक आर्ट क्या होनी चाहिए और आपका डेविएशन क्या होना चाहिए, इन दोनों पर ही अपन काम कर लेंगे, दोनों पर ही चिंता की कोई बात नहीं है। कर दीजिए ट्राई। सवाल कहता है जी, छह छात्रों के समूह के ग्रुप लीडर ने बताया कि उनका औसत वजन 46 केजी है। देखो छह लोग हैं और इनका एवरेज कितना है 46। इनमें से पांच लोगों का वजन दिया हुआ है 50, 52, 40, 44, अड़तालीस और एक व्यक्ति और है उसका वजन नहीं दिया हुआ, तो उसके वजन को अपन x मान लेते हैं x। बेसिक आर्ट तो कहती है इन सबको जोड़ के बटा में छह करके बराबर में 46 कर दीजिएगा, बराबर में 46 कर दीजिएगा। लेकिन मैं बता रहा हूं बेटा, आप ऐसा करने की बजाय आप ये देखना कि मुझे इनका एवरेज 46 बनाना है, मुझे इनका एवरेज 46 बनाना है, तो क्या किया जाए? डेविएशन निकालो। ये चार ज़्यादा है, ये छः ज़्यादा है, ये चार ज़्यादा है, ये छः ज़्यादा है, दोस्तों ये छः कम है। चौवालीस को इससे कंपेयर करूंगा, दो कम है और ये दो ज़्यादा है, ये अपना डेविएशन आ रहा है, ये डेविएशन आ रहा है। तो डेविएशन को अगर मैं एक बार सॉल्व कर लूं बेटा, डेविएशन को अगर एक बार सॉल्व करूंगा, छः और छः, दो और दो कैंसिल, डेविएशन आ रहा है प्लस का चार। डेविएशन अगर प्लस का चार आ रहा है तो आप एवरेज में से चार घटाइएगा, यानी चौथे बंदे का वजन, यानी छठे बंदे का वजन 42 आना चाहिए। इसका डेविएशन सबका मिलाकर प्लस चार आ रहा है तो इसका डेविएशन माइनस चार आना चाहिए। 42 केजी आपके सवाल का उत्तर है। बयालीस केजी उत्तर कैसे बना? मैंने इन सब का डेविएशन निकाल लिया। 46 के रिस्पेक्ट में 46 आपको सवाल में दिया गया था, इसके रिस्पेक्ट में हमने बाकी सब का डेविएशन निकाला, बाकी सबका डेविएशन आया प्लस का चार, तो इसका डेविएशन आना चाहिए माइनस का चार। तो माइनस का चार करूंगा तो बयालीस आपके सवाल का उत्तर बन गया। पेपर में आप तरीका यही लगाना, कैलकुलेशन करने में आपका समय बहुत बचेगा दोस्तों। अगली बात, सवाल नंबर तीन है दोस्तों। थर्ड क्वेश्चन आपके लिए और भी इजी है। सवाल आपको कहता दो तीन ब्लैंक चार पांच छह सात आठ, इस ब्लैंक वाले में क्या लिखूं कि नंबर 22 से डिविजिबल हो जाए, 22 से विभाज्य हो जाए, यानी 22 का भाजकता का नियम आपको आना चाहिए। 22 के नियम के बारे में जानकारी है दोस्तों कि 22 का वैसे कोई नियम नहीं होता, हम 2 और 11 का नियम फॉलो करवाते हैं, 2 और 11 का नियम चलना चाहिए। क्योंकि लास्ट का डिजिट 8 है तो 2 से तो डिविजिबल हो ही जाएगा। अब सवाल उठता है 11 का, तो 11 का नियम आपको इंप्लीमेंट करना है। बता दीजिए क्या बनना चाहिए फटाफट से। दो तीन, यहां पे एक्स लिखा हुआ है, चार पांच छह सात आठ। दोस्तों भाजकता का नियम आपको यह कहता कोई नंबर 11 से तभी कट सकता है जब इवन प्लेस के डिजिट और ऑड प्लेस के डिजिट इनका योग कीजिए। इनका योग करूंगा दो एक्स पाँच सात और सात चौदह, ये बन रहा है फोर्टीन प्लस एक्स। देखिए दो प्लस एक्स और पांच जोड़ूंगा सात प्लस एक्स और चौदह प्लस एक्स, इनका जोड़ बन रहा है चार तीन सात, सात छः तेरह, तेरह और आठ इक्कीस। तो एक्स की वैल्यू क्या आनी चाहिए, इक्कीस माइनस चौदह, एक्स की वैल्यू आनी चाहिए सात। एक्स की वैल्यू आनी चाहिए सात। दोस्तों एक्स की वैल्यू अगर सात आएगी तो आप अपने सवाल में इलेवन का पूरा पूरा भाग दे सकते हो, इलेवन से आपका ये नंबर पूरा पूरा कट सकता है। भाजकता के नियम में आपको इलेवन का नियम ये याद कर लेना कि ऑड प्लेस के डिजिट और इवन प्लेस के डिजिट का सम करना है, उनका डिफरेंस जीरो आना चाहिए या इलेवन आना चाहिए। अगर इलेवन आएगा तो भी बात बन सकती है, तो भी बात बन सकती है, तो भी इस जानकारी को आप सेटिस्फाइड कर सकते हैं। इजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर चार, प्रॉफिट एंड लॉस की बात की गई दोस्तों, लाभ और हानि का सवाल दिया गया। लाभ और हानि की बात को देखिएगा और मुझे बताइएगा प्रॉफिट एंड लॉस में क्या कड़ी आप लोग समझ पा रहे हैं। सत्तर वस्तुओं का सीपी चालीस वस्तुओं के सेलिंग प्राइस एसपी के इक्वल है, तो प्रॉफिट का परसेंटेज क्या होगा? The cost price of seventy articles is equal to the selling price of forty articles, then what will be the profit percentage? Profit का परसेंटेज क्या होगा ये बताने का प्रयास कीजिएगा। सब बच्चे तुरंत मुझे इस सवाल का उत्तर देवें, क्या बनेगा। ये बात अपने दिमाग में सेव रखना कि प्रॉफिट का परसेंटेज अगर कभी ज्ञात करना हो ना तो ये बात समझ लेना, आपको सीपी और एसपी का रेशियो बनाना है। कॉस्ट प्राइस क्रय मूल्य, सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य, इन दोनों का अनुपात बनाइए, इन दोनों का रेशो बनाइए, रेशो बनते ही सारी बात का जवाब मिल जाएगा। देखिए सवाल कह रहा है सत्तर आर्टिकल का सीपी बराबर है चालीस आर्टिकल का एसपी। सत्तर आर्टिकल का सीपी बराबर है चालीस आर्टिकल का एसपी। अगर दोस्तों आपने एक जीरो से एक जीरो काट दिया तो ये बन गया सात सीपी बराबर चार एसपी। आपने एक छोटी सी बात ये पढ़ी होगी कि अगर मैं इन दोनों का रेशो बनाऊंगा तो ये डेटा आपस में बदल जाता है चार अनुपात सात, यानी ये आर्टिकल तुमने चार रुपए का खरीदकर सात रुपए का बेचा होगा। चार का खरीदकर सात का बेचा तो तीन बटे चार का प्रॉफिट, और आप परसेंटेज का साइन लगाना चाहते हो तो तीन बटा चार की फ्रैक्शन वैल्यू का मतलब परसेंटेज में होता है पिचहत्तर।
क्यों होता है ये काट कर भी चेक कर सकते हो। पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिया पिचहत्तर, seventy five percent is the correct answer. Exact paper में पूछा हुआ सवाल है, इसी प्रकार की जानकारियां आपको मिलने वाली हैं दोस्तों। एक और बढ़िया सवाल, कमल 1180 रुपए में 80 वस्तुएं खरीदता है, ठीक है, उन्हें छह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि पर बेचता है। उन्हें विक्रय मूल्य के छह छह वस्तुओं के विक्रय मूल्य की हानि पर बेचता है। तो आप एक वस्तु का सेलिंग प्राइस बताइए, एक वस्तु का विक्रय मूल्य बताइए। लैंग्वेज बेस्ड सवाल है, प्रॉफिट एंड लॉस की जानकारी है दोस्तों। लाभ और हानि के बारे में आप एक बार ज्ञात करने की कोशिश करें। डेटा बड़ा सिंपल है, डेटा में कोई प्रकार का डाउट नहीं होना चाहिए। कर दीजिए ट्राई। सवाल तुमको ये कह रहा है छह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि पर बेचता है। छह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि पर बेचता है। दोस्तों मेरी बात समझना, एक बार के लिए मान लो एक आर्टिकल का एक आर्टिकल का सेलिंग प्राइस मान लो एक रुपया था, एक आर्टिकल का मान लो सेलिंग प्राइस एक रुपया था, ठीक। अस्सी आर्टिकल इनके पास है, अस्सी आर्टिकल। जब ये इनको बेचता है, जब ये इनको बेचता है तो इन्हें लॉस होता है, इन्हें नुकसान होता है। नुकसान का मतलब क्या होता है कि कॉस्ट प्राइस ज्यादा है और सेलिंग प्राइस कम है। कॉस्ट प्राइस ज्यादा है और सेलिंग प्राइस कम है, मतलब सीपी और एसपी में आपने 86 आर्टिकल खरीदे और 80 आर्टिकल बेचे, 86 आर्टिकल बेचे, 86 आर्टिकल खरीदे और उतने रुपए में 80 आर्टिकल बेचे, तभी तो आपको लॉस होगा, तभी तो आपको लॉस होगा बेटा। देखिए एक आर्टिकल मान लो आपने जितने भी रुपए का खरीदा, आप उसे बेचने गए, आप उसे बेचने गए, तो मैं कहता हूं छह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि उठानी पड़ी। एक आर्टिकल मान लो एक रुपए का बिकता है, तो 80 आर्टिकल, 80 आर्टिकल बेटा इनके 86 के आए, 80 रुपए के बिके। ये मैंने इनका रेशो ज्ञात कर लिया कि भैया सेलिंग प्राइस का कॉस्ट प्राइस का संबंध आ गया, सेलिंग प्राइस का और कॉस्ट प्राइस का संबंध आ गया। अब प्यारे बच्चों सीपी तुम्हें कितना दिया हुआ है? सीपी दिया हुआ है ट्रिपल वन एट ज़ीरो, ये अस्सी है बटा में अस्सी, ये एक्चुअली सीपी है। तो अगर एसपी ज्ञात करना है तो ये 86 का भाग दोगे और 80 से मल्टीप्लाई कर दोगे। सिंपल सी जानकारी, 80 और 80 तो कट गए, कुछ और कट पाएगा? मुझे लग रहा है ये पूरा पूरा भाग जाना ही चाहिए। डेटा भी इसी प्रकार का दिया हुआ है। छियासी एकम छियासी, बच गया चौदह और ग्यारह, दो सौ अट्ठावन, पूरा पूरा तीन बार कटेगा। दोस्तों सेलिंग प्राइस आ गया वन थर्टी रुपीज, एक सौ तीस रुपए का बेचिएगा। ये पूरा गेम रेशो का है, सारी बात रेशो की है। रेशो समझते हो, अनुपात, अनुपात से चीजों को बनाना है बेटा। आपने अगर कोई आर्टिकल बेचे तो छह आर्टिकल के सेलिंग प्राइस के बराबर लॉस हो गया, यानी सेलिंग प्राइस इनका 80 है तो कॉस्ट प्राइस इनका 86 होगा, कॉस्ट प्राइस इनका 86 होगा। ये रेशो की बात है, रेशो से ही आपको सवाल बनाना है बेटा। फॉर्मूले और बेसिक तरीके भूल जाओ, पेपर में रेशो पे सवाल बनेंगे, उनको डायरेक्ट हिट करने की आर्ट आनी चाहिए। अगला सवाल है एल्जेब्रा, और एल्जेब्रा पर डायरेक्ट तुमसे डायरेक्ट तुमसे फॉर्मूला ही पूछ लिया। आप इस सवाल को बेसिक फॉर्मूले से भी बना सकते हो, बेसिक फॉर्मूले का मन करे उससे भी कर सकते हो। और वैसे भी आपको पता है कि तीन एलिमेंट है और दो इक्वेशन है, तीन एलिमेंट है दो इक्वेशन है, तो किसी एक चीज को जीरो रखकर सवाल को आसान भी कर सकते हो। मैं दोनों तरीके बता दूंगा कि बेसिक तरीका क्या है और थोड़ा सा कंफर्ट करने के लिए क्या कर सकते हो, तो वो दोनों आर्ट सीख लेना बच्चे। पहली बात तो हमने जीवन में a plus B plus C का होल स्क्वायर ज्ञात करने का फॉर्मूला पढ़ रखा है। ये होता है a square plus B square plus C square plus two into A B plus B C plus C. ये दोस्तों a plus B plus C का होल स्क्वायर है। इस चीज की वैल्यू 10 दी गई है और 10 का स्क्वायर 100। A square B square C square मुझे ज्ञात करना है, तो a square plus B square plus C square मुझे ज्ञात करना है। दो A B B C C A का मान मुझे 30 दिया गया है। बस दोस्तों इतने से कदमों की बात थी, उत्तर आ चुका है। A square B square C square क्या बनेगा, 100 माइनस सिक्सटी, आपके सवाल का उत्तर बन गया 40। चलो जी 40 उत्तर बनेगा। 10 सेकंड से ऊपर का सवाल नहीं है, डायरेक्ट बात को पुट करना आना चाहिए। लेकिन सर क्या हम इस सवाल को थोड़ा आसान कर सकते हैं? हाँ, देखिए जब भी कभी ये बात याद रखना, जब भी आपके पास इक्वेशन कम और वेरिएबल ज्यादा हो, इक्वेशन कम और वेरिएबल ज्यादा हो, तो आप उनको बैलेंस करने के लिए कोई एक आधा इक्वेशन जीरो मान लीजिए। जैसे मैंने c को जीरो पुट कर दिया, अगर मैंने c को जीरो पुट कर दिया, c को मैंने जीरो मान दिया, सवाल क्या बन गया? सवाल ये बन गया a प्लस बी का मान हो गया 10, यहां पे ए बी, अब ये बी सी और सी ए जीरो हो गए हैं, ये तीस के बराबर है। A square plus B square ज्ञात करना है। कहानी अब भी सेम है, लेकिन सवाल अब थोड़ा सा देखने में छोटा हो गया, सवाल थोड़ा सा देखने में छोटा हो गया। अगर मैं इसका देखो फॉर्मूला लगाता हूं बेटा, फॉर्मूला तो आपको यहां भी लगाना पड़ेगा, फॉर्मूला तो आपको यहां भी लगाना पड़ेगा, A square plus B square plus two A B. ये लो, इसका स्क्वायर हो गया हंड्रेड बराबर A square plus B square plus हो गया साठ, और A square plus B square का मतलब कितना आ गया चालीस। आप चाहे इस तरीके में करें चाहे इस तरीके में करें, तरीका बच्चों एक ही है। पेपर में ये फॉर्मूला लिखना नहीं होता कि वहां जाके पहले फॉर्मूला लिखेंगे फिर मैच करेंगे, इतना टाइम थोड़ी है। हमें तो डायरेक्ट इस फॉर्मूले की आर्ट आनी चाहिए, इसकी अंडरस्टैंडिंग आपके लिए पैदा होनी चाहिए। सवाल इतना आसान है दोस्तों। अगला सवाल बहुत ही इजी, इसका नाम है एलिगेशन। आप इस क्वेश्चन को मिक्सचर से भी बना सकते हो, आप इस क्वेश्चन को एलिगेशन से भी बना सकते हो। दोनों ही प्रकार की बातें आपके लिए कंफर्टेबल है दोस्तों, दोनों ही बातें आपके लिए कंफर्टेबल हैं। चाहे आप सवाल किसी भी प्रकार में कर लीजिए, एलिगेशन से भी कर सकते हैं और मिश्रण से भी कर सकते हैं, बात एक ही है। चीनी के 700 ग्राम विलयन में चीनी की मात्रा 60 परसेंट है। विलयन में चीनी की मात्रा को 75 परसेंट करने के लिए कितनी और चीनी मिलानी होगी, कितनी और चीनी मिलाएं कि इसमें 75 परसेंट मामला हो जाए। दो तीन टाइप से ही सवाल बन सकता है। मैं आपको सारे तरीके बता दूंगा ताकि आप उनको अच्छे से समझ पाएँ, जो तुम्हें अच्छा लगे आप एग्जाम में वो इम्प्लीमेंट कर पाएँ। बेहतर रिजल्ट उसी बच्चे का होगा जिसके कंसेप्ट क्लियर हैं। 420 ग्राम उत्तर बता पाएंगे बच्चे, बहुत अच्छी बात है। सुनो बेटा, सबसे आसान तरीका है एलिगेशन। हमारे पास फर्स्ट प्रकार का विलयन है जिसमें चीनी की मात्रा है 60 परसेंट। सेकंड, इसमें आप शुद्ध चीनी मिला रहे हो बेटा, इसमें विलयन में आप प्रॉपर चीनी डाल रहे हो, प्रॉपर चीनी डाल रहे हो तो वो 100 परसेंट चीनी है। फर्स्ट वाले में तो 60 परसेंट चीनी थी, सेकंड वाले में 100 परसेंट चीनी है। अरे मिश्रण में आपको 75 परसेंट चीनी चाहिए। डिफरेंस लोगे 25, डिफरेंस लोगे 15, बेटा दोनों प्रकार का अनुपात आ गया पांच अनुपात तीन, दोनों प्रकार का रेशो आ गया पांच अनुपात तीन। ये वाली मात्रा आपको सवाल में दी गई है 700 ग्राम।
यानी 140 से गुणा किया गया, तो इसका भी गुणा 140 से कर दीजिए, चौदह तिया बयालीस, चार सौ बीस ग्राम आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा। 420 gram will be correct answer. 420 gram आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा। बहुत आसान है सर। ये सवाल मिश्रण से कैसे बनेगा वो देख लो एक बार। देखिए आपके पास फर्स्ट प्रकार का मिश्रण है, इसमें 60% चीनी है, तो मैं एक बार के लिए ये मान लेता हूं कि चीनी है और बाकी का पानी है, बाकी का दोस्तों पानी है। 60% का मतलब है 40% पानी होगा, तो रेशो बन गया तीन दो, रेशो बन गया तीन दो। इसमें आपने थोड़ी सी चीनी लाकर और डाल दी, थोड़ी सी चीनी लाकर आपने और डाल दी, और रिजल्ट में चीनी की मात्रा हो गई पिचहत्तर परसेंट। पिचहत्तर चीनी तो पच्चीस पिचहत्तर चीनी तो पच्चीस पानी, रेशो चाहिए तीन एक। कितना चाहिए? तीन एक। तो आपने कहा सर ये दोनों सिचुएशन में पानी तो कांस्टेंट था, भी आज मेरे पास इस बर्तन में थोड़ा पानी है, कुछ चीनी इसमें मिली हुई है, अगर मैं थोड़ी चीनी लाकर और डाल दूंगा, थोड़ी चीनी लाकर और डाल दूंगा तो पानी तो कांस्टेंट रहेगा, पानी तो बराबर रहेगा। तो पानी को इक्वल करने की कोशिश कर दीजिए, जिस चीज की मात्रा आपने छेड़ी नहीं है उसे बराबर करने का यत्न कीजिए। तो दो से गुणा करने के लिए अजीज दोस्तों इसे छह अनुपात दो लिख दीजिए। सवाल हो गया है। स्टार्टिंग में आपके पास मिश्रण था 700 ग्राम, टोटल है ये, तो पांच की वैल्यू है। चीनी तीन से छह कर दी तो तीन चीनी डाल दी, एक सौ बीस, सॉरी चार सौ बीस, तीन गुणा चार सौ बीस ग्राम आपके सवाल का उत्तर आ गया। डायरेक्ट आप ऐसे भी ज्ञात कर सकते हैं, दोनों प्रकार की आर्ट आनी चाहिए। क्या बताइए अब समझ में आया? अब ये कहानी क्लियर हुई? एलिगेशन से बता दिया, मिश्रण से बता दिया, जो तुम्हें अच्छा लगे वो कर लेना, दोनों तरीके आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सवाल नंबर आठ, दो संख्याओं का योग 25 है, उनका गुणनफल 144 है, तो संख्याओं में अंतर कितना आएगा? ये इतनी आसान वैल्यू है कि डायरेक्ट वैल्यू आप एज्यूम भी कर सकते हो। दो संख्याओं का योग है दोस्तों 25, इनका मल्टीप्लाई है 144। तुरंत आपके दिमाग में आ रहा है 16 और 9, 16 एंड 9, 16 और 9 को जोड़ेंगे तो 16 और 9 का जोड़ 25 भी आता है, 16 और 9 का मल्टीप्लाई करेंगे 144 भी आता है। पूछा है इनका डिफरेंस, 16 में से 9 घटाओ कितना आएगा? 7। हो गया। पेपर में आपको ये सवाल वैल्यू पुटिंग से करना है, लेकिन सर मान लो कोई वैल्यू ऐसी आ जाती है दिमाग में क्लिक नहीं कर पाते, या कोई रूट वूट का मामला फंस जाता है, या कोई ऐसी बात आ गई वैल्यू मान ही नहीं पाए, तो फॉर्मूला क्या होगा। तो आपने अलजेब्रा में दो फॉर्मूले पढ़े हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, तो आप कहिएगा A square plus B square plus two A B. A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है बच्चे, तो आप कहिएगा A square plus B square minus two A B. ये दोनों फॉर्मूले का आपस में रिलेशन भी होता है। आप ये भी कहते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो होता है ना, इसे हम बोलते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर प्लस चार ए बी, या ए माइनस बी का कोई आपसे होल स्क्वायर पूछे तो आप कह सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस का चार ए बी। ये कैसे बने? ये जो बाद वाले फॉर्मूले हैं, देखो आप इनको साबित करो। A square plus B square plus two A B बनेगा, ये A square plus B square minus two A B plus चार ए बी, माइनस का दो प्लस का चार प्लस का दो ही बचेगा, ये वैल्यू हो गई सेटिस्फाइड। तो ये बाद वाले दोनों फॉर्मूले भी आपको डायरेक्ट याद होने चाहिए, ये भी एग्जाम में आपके काम आते हैं दोस्तों। मैंने कहा दो संख्याओं का योग 25 है, ये फॉर्मूला देखो मैं अप्लाई कर रहा हूं। ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर 25 का स्क्वायर हो गया 625 माइनस चार ए बी, इसका चार गुना 560 और 16 576, 625 में 576 घटाओगे तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर आ गया 49 और ए माइनस बी की वैल्यू कितनी आ गई 7। दो तरीके बताए, डायरेक्ट वैल्यू को एज्यूम करेंगे तो सवाल जल्दी बनेगा दोस्तों, लेकिन मान लो कोई सवाल ऐसा बन जाए, और अक्सर ये पेपर में ऐसा बन जाता है कि वैल्यू डायरेक्ट एज्यूम नहीं कर पाते, तो उसके लिए आपको ये रूट कंसेप्ट के बारे में, फॉर्मूले के बारे में जानकारी होनी चाहिए, फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए बेटा। अर्थमेटिक डिपेंड करती है लैंग्वेज समझने पर, एडवांस डिपेंड करती है फॉर्मूले पर, फॉर्मूले आपको आने चाहिए, उनके बारे में कोई तोड़ नहीं है दोस्तों। नौ नंबर क्वेश्चन, बहुत ही बेहतरीन सवाल है, टाइम एंड वर्क टॉपिक से लिया हुआ सवाल है, सब बच्चे ट्राई करना जी, काफी रोचक सवाल है ये। टाइम एंड वर्क, समय और कार्य, समय और कार्य, टाइम एंड वर्क, समय और कार्य, समय और कार्य पे खुद से एक बार ट्राई करना, तो जानकारी दी गई उसको बनाने का प्रयास करना।
ए किसी काम को 24 दिन में कर सकता है, बी इसे 80 दिन में कर सकता है, बी दो दिन तक अकेले काम करता है, फिर तीसरे दिन सी, तीसरे दिन ए अकेले काम करता है और लगातार यही प्रक्रिया काम पूरा होने तक चलती है, तो काम कितने डेज में कंप्लीट होगा? आप यूं करना बेटा, ए किसी काम को करता है 24 डेज में, बी उस काम को करता है 80 डेज में, दोनों का हमने एलसीएम लिया, एलसीएम आएगा 240, तो एफिशिएंसी आ गई 10, एफिशिएंसी आ गई 3। अब ये काम करने का इनका ऑर्डर क्या है? देखो पहले दिन बी काम करेगा, अगले दिन भी बी काम करेगा, उसके बाद ए काम करेगा, ऐसे ये सेट बनाएंगे। तो ये एक दिन में 3, ये एक दिन में 3 और ये एक दिन में 10, कुल मिलाकर 3 दिन में 16 काम होगा। कुल मिलाकर 3 दिन में 16 काम होगा। 3 डेज में टोटल काम होगा 16, 3 दिन में टोटल काम होगा 16। आपको 240 काम करवाना है, 240 काम करवाना है, तो एग्जैक्ट इसका 15 गुणा बैठ रहा है सेट, 3 गुणा 15 45 दिन, और 45 दिन में 16 गुणा 15 240, 240 आपके सवाल का उत्तर आ गया। ये दोस्तों 45 दिन में अपना काम कंप्लीट कर जाएंगे। जानकारियां बहुत आसान है बच्चों, जानकारियां बहुत कंफर्टेबल हैं। आप लोग बेटा सेशन को लाइक मस्ट कर दीजिएगा, जितने बच्चे सेशन को पढ़ते हैं सब लाइक मस्ट कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। एग्जाम तक ये सीरीज आपकी लगातार जारी रहेगी, हम डेली इस प्रकार के पेपर को सॉल्व करते रहेंगे बेटा। एक हजार रुपए पर एक साल के लिए 20% प्रतिशत की दर से साधारण ब्याज और अर्धवार्षिक दर के आधार पर चक्रवृद्धि होने वाले चक्रवृद्धि ब्याज के बीच में अंतर कितना है? अरे बेहद सिंपल है यार, बेहद सिंपल सवाल है। क्या कहोगे बेटा? एक साल का एसआई, भाई एक साल का तो सीआई हो एसआई हो कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो तो 20% ही होता है, सेम बात है जो भी आपने रेट रखी है भाई, एक साल के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन सीआई के मामले में क्या होगा, रेट इन्होंने रखी है हाफ ईयरली, हाफ ईयरली का मतलब 10-10% के दो साइकिल बन जाएंगे। 20% को अपन ने हाफ ईयरली काउंट करना है तो 10% लेंगे, एक साल में 10-10% के दो साइकिल बनेंगे, यानी सक्सेसिव बनेगा इनका 21। ये ज्ञात करने के बहुत तरीके होते हैं। बिल्कुल बेसिक वाली बात तो ये होती है कि सर अगर 10-10% के दो साइकिल बनेंगे तो 21% का ब्याज आएगा ऐसे।
आपने कहा सर ये जानकारी तो बहुत सिंपल है, यानी सिंपल इंटरेस्ट एक साल में आ रहा है ट्वेंटी परसेंट, कंपाउंड इंटरेस्ट आ रहा है ट्वेंटी वन परसेंट, दोनों का डिफरेंस आएगा एक परसेंट। तो प्रिंसिपल का एक परसेंट ज्ञात कर दीजिए। एक हजार रुपया प्रिंसिपल था, अगर मैं इसका एक परसेंट ज्ञात करूंगा तो दस रुपये आपके सवाल का उत्तर आ जाएगा। कोशिश ये होनी चाहिए थी कि इस सवाल को सारे बच्चे मेंटली सॉल्व कर पाते, इसके लिए हमें पेन उठाने की नीड ना पड़ती, डायरेक्ट इस सवाल को देखते और ये बीस और ये इक्कीस, एक परसेंट दस रुपये, पाँच सेकंड का सवाल था, क्वेश्चन को पढ़ते ही आप आंसर दे पाते तो दोस्तों बात का मजा आता। चलिए अगली बात कर लेते हैं। अच्छा दोस्तों, अगली बात बताने से पहले मैं दो मिनट का आपका टाइम लूंगा एक आवश्यक जानकारी के लिए। जैसा कि बच्चों आप लोग जानते हैं, अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर मैं आपको रीजनिंग और मैथ्स के कंप्लीट बैचेज लाइव पढ़ा रहा हूं। यहाँ दोस्तों आपके लिए एसएससी एग्जाम कैटेगरी में एक बड़ी सरप्राइज, बड़ी शानदार, बहुत अच्छी गुड न्यूज़ आने वाली है और ये आपको हम रिवील करेंगे कल या परसों फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर को आपके लिए एक बड़ी शानदार इंटरेस्टिंग न्यूज़ आने वाली है और ये आप सबके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है। अभी इसके बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन परसों आपको बताऊंगा और देखकर आपको मज़ा आ जाएगा यकीनन। आइए दोस्तों, कॉम्पीट हमारा एक अल्टीमेट फीचर है दोस्तों, जिसमें आप लाइव अपने दोस्तों के साथ में सब्जेक्ट पे वन टू वन बैटल कर सकते हैं, रोचक तरीके में अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ये फीचर है, इसका आनंद लीजिए। दोस्तों नए बैच अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर आपके लिए 17 ऑफ नवंबर से हमारे स्टार्ट हो रहे हैं, जिनमें आप इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ अपनी कंप्लीट पढ़ाई को अल्टीमेट तरीके में कर सकते हैं। आने वाले सीजीएल 2023 के एग्जाम को बेटा टारगेट करते हुए हम लेकर आए हैं सफलता बैच, जो एसएससी के नए सिलेबस पर आधारित होगा। प्री और मेंस के लिए एक ही बैच होगा, जिसमें 17 नवंबर से आप इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा लाइव क्लासेस का आनंद ले पाएंगे। शिखर बैच है बच्चों, सीएचएसएल बाईस तेईस के लिए ये बैच भी 17 नवंबर से स्टार्ट होगा। इसके अलावा लक्ष्य जीडी कांस्टेबल का एक बैच है, कंप्लीट बैच ऑन जीएस है, टारगेट एमटीएस का बैच है, आस्क ए डाउट का फीचर भी आपके लिए अवेलेबल है। ये सारी फैसिलिटियां मिलती हैं केवल एक सब्सक्रिप्शन में। तो आज ही आप Sumit Goyal Sir कोड का प्रयोग करके अनअकैडमी प्लस पर अपनी पढ़ाई को स्टार्ट करें। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए भी आप हमारा रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं बच्चों, और ये आपके सारे फीचर केवल और केवल एक सब्सक्रिप्शन में अवेलेबल हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन, मेंसुरेशन टॉपिक का सवाल डायरेक्ट आपको फॉर्मूला पुट करना है बच्चे, डायरेक्ट आपको फॉर्मूला पुट करना है। फॉर्मूला पुट करने का मतलब ये है कि डायरेक्ट आप इस सवाल में वैल्यू पुट करेंगे, कैलकुलेशन थोड़ी सी करनी पड़ेगी और उत्तर आपके सवाल का आ जाएगा।
अर्धगोले का आयतन, हेमिस्फेयर, बेटा अर्धगोले का आयतन आपने पढ़ा होगा दो बटा तीन पाई आर क्यूब होता है। तो पाई का मान कहा गया मुझे बाईस बटा सात लिखना है। आर बच्चों इक्कीस है, इक्कीस गुणा इक्कीस गुणा इक्कीस, क्योंकि क्यूब है इसलिए। अब आप जानते हैं सात या इक्कीस से एक इक्कीस तो कट गया, बाईस दूना चौवालीस और इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस। क्या किया जाए? यूनिट डिजिट को देखेंगे चार आएगा बेटा, यूनिट डिजिट सवाल में चार आएगा, ये उत्तर हो नहीं सकता, ये उत्तर हो नहीं सकता। बाईस को देखकर या 44 को देखकर आप कह दो उत्तर 11 का मल्टीपल भी आएगा, उत्तर 11 का मल्टीपल भी आएगा। सात, देखो ये बन रहा है नौ और ये बन रहा है सात, ये 11 का मल्टीपल नहीं है। चार चार आठ एक नौ, ये नौ उत्तर बन गया। डी ही आपके सवाल का उत्तर आएगा। कैलकुलेशन मत करना कहीं इनका गुणा करने बैठ जाओ, कीमती समय खर्च कर दो। जब 11 के मल्टीपल से बात बन पा रही है तो ठीक है ना, आगे करना भी क्यों है बेटा। अंकों का योग करके आप तीन का नियम भी कर सकते हो। आपको 21 में तीन दिख रहा है या 441 में आपको 9 भी दिख रहा है कि 9 का मल्टीपल होना चाहिए, ये नियम भी ट्राई कर सकते हो। तो मल्टीपल की चीजें आपके लिए इजी बहुत हैं, मल्टीपल की चीजों को ट्राई कर लिया करो बेटा। सवाल नंबर 12 आपके सामने है। राकेश मुकेश से चार बटा तीन गुना तेज दौड़ता है। एक दौड़ में राकेश मुकेश को 60 मीटर की लीड देता है, तो प्रारंभिक बिंदु से दूरी ज्ञात कीजिए जहां दोनों एक दूसरे से मिलेंगे। ये सारे क्वेश्चन बेटा प्रीवियस ईयर सवाल हैं, गत वर्षों के पूछे हुए सवाल हैं। हर एग्जाम में आपको मोस्ट ऑफ क्वेश्चन इसी प्रकार के इसी प्रकार के मिलेंगे। एग्जैक्ट ओरिजिनल एग्जाम के लेवल की बात मैं आपको बता रहा हूं। राकेश और मुकेश ये दो दोस्त हैं दोस्तों। राकेश मुकेश से चार बटा तीन तेज दौड़ता है, यानी इसकी स्पीड तीन है तो इसकी स्पीड आ गई चार। दौड़ में राकेश मुकेश को 60 मीटर की बढ़त देता है। तो 60 मीटर की बढ़त का मतलब क्या है दोस्तों? बढ़त का मतलब क्या है भी तू 60 मीटर आगे खड़ा हो जा, कोई बात नहीं भाई, 60 मीटर आगे खड़ा हो जा। देखो ये मान लीजिए एक दौड़ का ट्रैक है, अब यहां पर यहां खड़ा है राकेश, ये मुकेश को कहता कि भाई तो 60 मीटर के आगे खड़ा हो जा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, 60 मीटर की इसको लीड दे दी, कह 60 मीटर आगे चला जा, कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे बताओ, दोनों सेम टाइम पे अगर भागना स्टार्ट करेंगे और मान लो यहां मिलेंगे, सेम टाइम पर भागना स्टार्ट करेंगे और एक पॉइंट पे मिलेंगे, तो टाइम तो कांस्टेंट हो गया, टाइम तो कांस्टेंट हो गया, दोनों इक्वल टाइम के लिए भागेंगे। टाइम अगर कांस्टेंट है तो डिस्टेंस का रेशो भी चार तीन बनेगा। अगर दोस्तों डिस्टेंस के रेशो की बात करेंगे तो डिस्टेंस का रेशो भी चार तीन बनेगा और इनकी डिस्टेंस में 60 मीटर का अंतर था, तो ये वाली डिस्टेंस 240 और ये डिस्टेंस 180 मीटर आ गई। यानी मैंने पूछा प्रारंभिक बिंदु से इस पॉइंट से ये दूरी ज्ञात करो, तो यानी राकेश कितना चला है, राकेश 240 मीटर चला है। बेटा सिर्फ आपको उत्तर ऐसे याद नहीं करना है, आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि मैंने 60 मीटर की बढ़त दी, इस बढ़त का मतलब क्या है? बढ़त का मतलब है बेटा इनकी डिस्टेंस में फ़र्क है, डिस्टेंस में फ़र्क 60 का, 4 का मतलब 240 का, इतनी सी बात है। समझ में आया तो मुझे बताइए, अगर पल्ले पड़ा तो मुझे बताइए। और आपके सामने आ गया सवाल नंबर 13। ये जो डेटा बेटा इसके ऊपर लिखा है, मैं समझ पा रहा हूं आप ये डेटा ठीक से नहीं देख पाएंगे, तो मैं इसको थोड़ा एक बार जूम कर देता हूं, देखो ध्यान से, ताकि सवाल को आप लोग ठीक से देख पाएं। ये लो, अब पढ़ो। यहां पे लिखा हुआ है 20, यहां पे लिखा हुआ है 40, यहां पे लिखा हुआ है 50, यहां पे लिखा हुआ है 60, यहां पे लिखा हुआ है 70, यहां पे लिखा हुआ है 65, यहां पे लिखा हुआ है 75 और यहां पे लिखा हुआ है 85। ये देख लो, सिंपल, बहुत ही सिंपल। 2018, देखो ये 2014 की बात है बेटा, ये 2015 है, ये 16 है, ये 2017 है, ये 18 है, ये 19 है और ये 20 है और ये 21 है। ये मैंने आपको ईयर भी लिख कर दे दिए हैं, ऐसा ईयर लिख कर दे दिए ना। अरे ये ईयर देखो बेटा, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21। अब तो हो जाएगा, अब तो हो जाएगा। आप कहना सर 18 और 19 को कंपेयर करना है कि 18 से 19 में कितनी कमी आई है, 18 से 19 में कितनी कमी आई है। अरे 18 में प्रोडक्शन था 70, यहाँ 65, तो 5 की कमी आई है 70 से, यानी एक बटा चौदह की कमी आई है। और एक बटा चौदह को आप परसेंटेज में बोलेंगे सेवन पॉइंट फोर्टीन, सात पॉइंट चौदह। ए आपके सवाल का उत्तर आ गया। A is the right answer, A is the correct answer. A को अपने तरीके में कंफर्म कर सकते हैं।
ये जो परसेंटेज की टेबल है ना, अब कई लोग करेंगे इसके गुणा में सौ लिखकर काउंट करेंगे, ऐसा काम मत करना। ये परसेंटेज की टेबल आपको याद होनी चाहिए, परसेंटेज की टेबल के बेसिक डेटा आपके दिमाग में फिट होने चाहिए। वाह, बड़ा बेहतरीन सवाल है ये अलजेब्रा का, बहुत ही शानदार सवाल है बच्चों अलजेब्रा का ये मतलब इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सही आपकी बुद्धि इस प्रकार के सवाल में चेक होती है, नहीं तो आपको यूनिट डिजिट को करके ट्राई कर लेते हो, लेकिन एडवांस मैथ पेपर में काम अच्छी आती है। और ये एक एडवांस मैथ का बढ़िया सवाल है। आप बताइए एक बार ट्राई कर पाएँ तो, नहीं तो फिर आपको हम सिखाएंगे कि कैसे कैसे आप इनके मानों को बना सकते हैं। मेरे को सी और डी का मान चाहिए, एक तो इस सी का और डी का मान चाहिए, और मजे की बात देखो, मेरे को सी का और डी का मान चाहिए ए और बी की लैंग्वेज में, सी और डी का मान चाहिए ए और बी की लैंग्वेज में, तो कहीं ना कहीं इस प्रकार की चीज़ को बनाने का प्रयास करते हैं, इस प्रकार की चीज़ को समझने का दोस्तों प्रयास करते हैं। क्या करें भाई इसके लिए हम, एक तो अपने को चाहिए एक्स क्यूब कॉमन भी आ सकता हो, एक्स क्यूब अगर कॉमन भी आ सकता हो तो एक काम करो बेटा, देखो मेरी बात समझो, एक्स स्क्वायर माइनस बराबर बी माइनस ए एक्स है, ये वाली बात है। आप पूरे सवाल में एक्स से भाग कर लो। देखिए अगर मैंने एक्स से भाग किया, सवाल को एक्स से डिवाइड किया, तो भाग करने पर यह बन जाएगा, भाग करने पर यह बन जाएगा अपने सामने x बराबर b बटा x माइनस ए। बी को इधर ले आओ, x माइनस बी बटा x बराबर हो गया माइनस का a। दोनों साइड में क्यूब कर दीजिए, क्यूब। अगर मैं दोनों साइड में घन करूंगा, देखो रिजल्ट क्या बनेगा, a cube minus b cube Minus three a b, three a b करूंगा ये बनेगा a minus b, a minus b बराबर आ गया माइनस ए का क्यूब। जानकारी को आसान करना चाह रहा था, जानकारी को इजी करने के लिए काम किया गया। A cube minus b cube minus three a b, a minus b, a minus b की वैल्यू क्या थी मैंने पुट कर दी है। स्टेप क्या बन गया, x cube minus b cube बटे x cube plus three a b बराबर ए क्यूब। एक काम करो, ए क्यूब को, ये ए क्यूब सॉरी माइनस का है, ये ए क्यूब माइनस का है, इस ए को इधर ले आओ, बी को उधर ले जाओ, तो जानकारी ये बन जाएगी x cube plus a cube plus three a b बराबर b cube upon x cube, b cube upon x cube. दोस्तों ये आपके पूरे सवाल का हमने डिटेल में सॉल्यूशन कर दिया कि क्या बनना चाहिए, बात क्या होनी चाहिए। इस एक्स क्यूब का इधर गुणा भी कर देंगे तो ये आ जाएगा एक्स क्यूब गुणा में x cube plus a cube plus three a b बराबर हो गया बी क्यूब। ये लो, अब इस डेटा को इससे कंपेयर कर लीजिए, देखो इससे कंपेयर कर लीजिए, उत्तर आ जाएगा। कंपैरिजन करना था सवाल में, इसमें देखो बाहर एक्स क्यूब है, इसमें भी एक्स क्यूब है, इसके एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब है, प्लस में सी है और इसके प्लस में a cube plus three a b है, तो सी का मान हो सकता है a cube plus three a b. C का मान क्या बनेगा, a cube plus three a b बराबर में डी बराबर में बी क्यूब, तो डी का मतलब हो जाएगा बी क्यूब। ये आपके सवाल का उत्तर बन गया। तो देखो सी का मतलब है a cube plus three a b और डी का मतलब बी क्यूब है। पेपर का पूछा हुआ सवाल है, बहुत ही शानदार अलजेब्रा का आपका वास्तविक ज्ञान ऐसे सवालों पे चेक होता है बेटा। एडवांस वास्तव में एक रोचक चीज होती है, अगर आपने बढ़िया अभ्यास कर रखा है तो ये सवाल बना पाएंगे, नहीं तो आधी दुनिया क्या बेटा 90% लोग ये सवाल ड्रॉप करके आते। सवाल बहुत ही अच्छा है, पेपर का पूछा हुआ, आप इसको नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं सामने से एक बार हट जाता हूं कि आप इस सवाल को ठीक से लिख पाएं। दोस्तों कितना इजी है बताओ। 15 number question, percentage, successive percentage change के बारे में थोड़ी बहुत जानकारियां हैं तुम्हें। आप कहोगे हाँ सर, सक्सेसिव परसेंटेज चेंज के बारे में हम लोग जानते हैं कि हमें क्या करना है।
एक बाइक पचास हजार रुपए में खरीदी जाती है, इसका मूल्य सालाना दस परसेंट की दर से घटता है, तो कितने सालों में इसका मूल्य इतना हो जाएगा? दस परसेंट की दर से घटता है यानी नौ बटा दस बच जाता है एक साल में, दस रुपये से नौ रुपये रह गया। कितने सालों में ये रेट छत्तीस हजार चार सौ पचास बटा में हो जाएगा पचास हजार। एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, पाँच से काटेंगे तो पाँच सता पैंतीस, एक चार पाँच तीन दस सात सौ उनतीस, पाँच से काटेंगे एक हज़ार। दोस्तों ये नौ बटा दस का क्यूब बन रहा है, नौ बटा दस की कोई पावर बननी चाहिए और ये नौ बटा दस का क्यूब बन गया तो टी की वैल्यू आ गई तीन, मतलब तीन साल में आपका ये पैसा, आपका ये धन यहाँ से यहाँ तक पहुँच जाएगा। तीन आपके सवाल का उत्तर था। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन में मुझे लगता नहीं है किसी बात का आपको डाउट आएगा। ये क्या है भाई, इतने आसान सवाल काहे दे दिए भाई एसएससी वालों। इनको फ़ोन करो, पूछो भैया इतने इजी मत दिया करो यार, हम लोगों का लेवल बड़ा ऊंचा हो चुका है, इतने टफ सवाल करना तो हमारे लिए मजाक सा लगता है कि ये क्या है भाई। Two nine four five divide by nineteen, two nine four five divide by nineteen minus eleven into five is equal to twenty nine plus A. BODMAS का नियम ट्राई करते हैं। बोडमास उन्नीस से डिवाइड करोगे, उन्नीस से कम उन्नीस, एक सौ चार, उन्नीस पाँचा पचानवे, उन्नीस पाँचा पचानवे माइनस ग्यारह गुणा पाँच करोगे फिफ्टी फाइव बराबर उनतीस प्लस ए। भाई साहब ये आ गया हंड्रेड माइनस उनतीस बराबर ए, ए की वैल्यू आ चुकी है सेवेंटी वन। पेन उठाओगे तो भी पाप लगेगा, सवाल इतना इजी है दोस्तों। एसएससी के पेपर में एक दो सवाल डिफिकल्ट देने के बाद में अब आपका माइंड कंफर्ट करवाने की कोशिश कर रहा है। ये दोस्तों तूफान के बाद बूंदा बांदी है। अलजेब्रा के उस बेहतरीन सवाल के बाद में दो तीन सवाल इतने इजी इजी दे दिए कि क्या बताऊं। पंद्रह किलो चीनी, अरे पंद्रह किलो चीनी छह सौ रुपये की है। एक किलोग्राम चीनी पंद्रह चौकी साठ, चालीस रुपए की आएगी। पच्चीस किलोग्राम चीनी हजार रुपए की आएगी। मैंने दोस्तों जो एसएससी का ये सीएचएसएल का पेपर है।
मैंने ओरिजिनल पेपर उठा के सेम का सेम चिपका दिया यहाँ पे, यानी एक भी सवाल में चेंज नहीं किया। तो जैसा पेपर पूछा गया 25 क्वेश्चन जो आए सारे मैंने आपके सामने हूबहू ला दिए हैं। इनको आप देख लेना, आपको तुरंत आइडिया पड़ जाएगा कि किस किस प्रकार की बात होनी चाहिए। 20% की छूट पर परफ्यूम बेचने पर निखिल को 140 रुपए की हानि होती है। क्रय मूल्य इसका 380 रुपये है, तो अंकित मूल्य ज्ञात करना है। अरे भैया सुमित जी एक ही बात है भाई, मिक्स पेपर करवा रहा हूँ। कल जो पेपर लेकर आया था वो सीजीएल का ही था। डिफरेंट डिफरेंट टाइप की बातें आती हैं, कोई क्वेश्चन में फ़र्क नहीं आता है बेटा। हो गया है। देखिए 20% का डिस्काउंट दिया, इसका मतलब मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस में पांच अनुपात चार का रेशो है। रेशो पे कहानी बनाओ, रेशो अनुपात, अनुपात जितना आपका प्रबल होगा टॉपिक उतने बढ़िया से कर पाओगे। बेटा क्रय मूल्य तीन सौ अस्सी रुपये है, एक सौ चालीस की हानि हुई है, एक सौ चालीस का लॉस हुआ है, मतलब आपने इसे दो सौ चालीस का ही बेचा होगा, टू फोर्टी का ही बेचा होगा। सेलिंग प्राइस आपका टू फोर्टी है, साठ गुना है, तो भैया मार्क प्राइस भी आपका साठ गुना ही आएगा। साठ पांचा तीन सौ, थ्री हंड्रेड आपके सवाल का उत्तर है। इससे इजी बात तुम क्या ही कल्पना करोगे, इससे इजी बात तो क्या ही देखोगे। एक गोला चौदह सेंटीमीटर भुजा वाले घन के आठों कोनों से होकर गुजरता है, गोले का आयतन ज्ञात कीजिए और पाई का मान ये लेना है, ये तो मैं बता दिया। बेटा आठों कोने से गुजरने का मतलब ये है कि वो इसके एकदम अंदर बिल्कुल भीतर में फिट हो गया, आठों कोनों पे ऐसा पूरा पूरा अंदर आ गया है। मैं डायग्राम बनाकर देखूं क्या अगर बन पा रहा है तो इसका। ये है एक अपने पास, अरे ये है दोस्तों एक गोला और ये इस प्रकार की शेप में है, पूरा पूरा ना एक क्यूब के अंदर फिट हो गया। ऐसा एक गोला पूरा पूरा देखो क्यूब के अंदर फिट हो गया। एक गोले को हमने क्यूब के अंदर डाल दिया पूरा पूरा। तो ऑप्शन दो दो सेम आ गए क्या? कोई बात नहीं, चलो कोई बात नहीं, आप वेरिएशन कर लेना, एक ही बात है, चलेगा। तो बेटा ये है चौदह सेंटीमीटर का घन है। इस घन का जो डायगोनल है विकर्ण, जो घन का विकर्ण होता है ये होता है root three A. Root three A का मतलब आ गया चौदह रूट तीन। घन का जो विकर्ण है, घन का जो विकर्ण है ये फोर्टीन रूट थ्री बनेगा, चौदह रूट तीन बनेगा। और ये उस गोले का व्यास होगा, उस गोले का डायमीटर होगा, क्योंकि विकर्ण है सबसे बड़ी भुजा, तो वो उस गोले का पूरा पूरा व्यास के इक्वल बनेगा। व्यास ये है तो रेडियस बनेगी सात रूट तीन। बस ये रेडियस तक जाना था। गोले का आयतन क्या होगा? चार बटे तीन पाई, पाई का मतलब बाईस बटे सात आर क्यूब, इसका क्यूब करना है तो सात रूट तीन गुणा उनचास गुणा तीन लिख दूं, भाई क्यूब करना है, रूट तीन का रूट तीन में तीन, सात का उनचास, एक बार और आएगा, ये जानकारी बनेगी। तो आपने चेक किया, आपने चेक किया बच्चों, सात से सात कट गया, तीन से तीन कट गया, और कुछ कट पाएगा नहीं। बाईस चौका अट्ठासी गुणा उनचास रूट तीन, ये उत्तर बनेगा। अब आपने कहा यूनिट डिजिट तो दो आएगा, हालांकि देखो सवाल में दो ही ऑप्शन है, ए और सी, बी और डी सेम है, तो कोई बात नहीं, ए और बी में चेक करते हैं क्या बनेगा। हमारा उत्तर 11 का मल्टीपल भी आएगा, चार एक पाँच तीन दो पाँच, ये तो है, चार एक पाँच दो तीन नहीं है बेटा। सवाल का उत्तर बनेगा ए या सी में से कोई कर लो, एक ही बात है, ऑप्शन आपको सेम दिए गए थे, बी उत्तर की कोई बात नहीं है, सवाल का उत्तर बनेगा ए। गोले का जो डायमीटर होगा वो उस क्यूब का डायगोनल होगा, विकर्ण होगा। विकर्ण की बात को समझना है बच्चे, मेंसुरेशन पे सवाल बनेंगे, डायरेक्ट फॉर्मूला पुट करना पड़ेगा, ज्यादा वो इसे मुश्किल सवाल मत करना, फूल पत्तियों वाले पेपर में नहीं आते हैं। ऐसे ही माथा पकड़ के बैठे रहते हो, एक वर्ग में यहाँ पत्ती काट दी, यहाँ एक फूल काट दिया, यहाँ ये कर दिया, सवाल नहीं आते बेटा। पेपर में डायरेक्ट फॉर्मूला पूछता है, तो इस प्रकार के सवाल बनने की संभावना ज़्यादा होती है, इनको ज़्यादा अच्छे से ट्राई किया करो।
एक लंबवर्तीय शंकु की ऊंचाई और तिर्यक ऊंचाई दी गई है, शंकु का आयतन क्या होगा? आयतन, शंकु जानते हैं, शंकु कोण, ये है एक लंबवर्तीय शंकु। तो डायग्राम डायग्राम आजकल सीख गए बढ़िया बनाने हम भी। ये इसकी रेडियस है। सुनो जी, ये प्यारे बच्चों आपके सामने मैंने एक लंबवर्तीय शंकु बना दिया। ये इसकी हाइट होगी और ये इसकी मान लेते हैं अपन रेडियस होगी। ये इसका केंद्र है। ऊंचाई है दोस्तों आठ, तिर्यक ऊंचाई एल ये दस है। तिर्यक ऊंचाई आपको दिया हुआ है, स्लैंट हाइट बच्चों, हाइट आठ है, स्लैंट हाइट दस है, तो राइट एंगल ट्रायंगल में ट्रिपलेट याद है आपको, पता है सर इसकी रेडियस तो छः बनेगी। आठ छः दस का ट्रिपलेट था, आठ छः दस का ट्रिपलेट था, ये छः हो गया। शंकु का आयतन, अरे कोण का आयतन का फॉर्मूला होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच. तो लगाइए फॉर्मूला एक बटा तीन, पाई में आपको कह रहा है बाईस बटे सात लेना है, आर स्क्वायर का मतलब छः का स्क्वायर छत्तीस हो गया और एच का मतलब बच्चों आठ है। सवाल तुम्हें साफ साफ कह रहा है कि डेटा पूरा पूरा कट नहीं पाएगा, आपको कोई ग्यारह का मल्टीपल नहीं लगाना है बच्चे, कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, इकाई के दो अंकों तक आपको मान ज्ञात करना पड़ेगा। तो एक थोड़ा काट लीजिए, एक बार तीन से कट पाएगा बारह को, हाँ बाईस गुणा बारह, बाईस गुणा बारह बच्चों ये सत्रह प्लस पाँच, सत्रह माइनस पाँच, two eight nine, two eight nine में टू सिक्सटी फोर हो गया, टू सिक्सटी फोर गुणा में आठ बटा में सात, आठ चौक बत्तीस का मतलब तीन कैरी, अड़तालीस तीन इक्यावन का मतलब पाँच कैरी, सोलह और पाँच इक्कीस, इक्कीस सौ बारह प्लस ये, तो उत्तर जो आएगा वो तीन सौ से बड़ा आएगा। अब इसके बाद नहीं करना है बच्चों, उत्तर तीन सौ से बड़ा आएगा। तीन सौ गुणा सात होते हैं इक्कीस सौ, तीन सौ एक से भी बड़ा आएगा और तीन सौ एक से बड़ा तो एक ही ऑप्शन है, तीन सौ दो के लगभग, और कोई नहीं है बेटा। ये दो सौ, दो सौ अट्ठावन, दो सौ नहीं है, डायरेक्ट आपको ये ट्राई करना है, थोड़ी बहुत कैलकुलेशन, थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। आसान सवाल है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार परसेंटेज टॉपिक का सवाल है। अरे कर दो रे ट्राई अगर आप सॉल्व कर पाओ तो। साथ साथ बताया कीजिए अगर बातें समझ में आती हैं तो।
एक परिवार प्रति महीने दो सौ चालीस रुपए चीनी खरीदने पर खर्च करता है। ओके, चीनी के मूल्य में 25% की वृद्धि होने पर इस मद पर खर्च की जा रही राशि को अपरिवर्तित रखने के लिए परिवार को चीनी के मासिक उपभोग में डेढ़ किलो की कमी करनी पड़ती है। चीनी का बढ़ा हुआ रेट क्या है? आप जानते हैं दोस्तों, इस सवाल में एक बड़ा नॉर्मल सा कंसेप्ट अपने काम करता है और वो है ए गुणा बी बराबर कांस्टेंट। क्या है ये? प्राइस इंटू कंजम्पशन बराबर होता है एक्सपेंडिचर। अगर मैं 10 किलो चीनी ला रहा हूं, 100 रुपए किलो का रेट है, तो 1000 रुपए खर्च हो रहा है। Price into consumption is equal to expenditure है। तो अगर, अगर दोस्तों चीनी का रेट, चीनी का मूल्य, प्राइस अगर 25% बढ़ गया, अरे 25% की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटा चार, चीनी का रेट बच्चों 4 से 5 हो गया, अरे चीनी का रेट अगर 4 से 5 हो गया, चीनी की कीमत अगर 4 से 5 हो गई, तो बेटा कंजम्पशन, खर्चा बचाने के लिए, सेव रखने के लिए कंजम्पशन तुम्हें 5 से 4 करना पड़ेगा। कंजम्पशन तुम्हें 5 से 4 करना पड़ेगा। पहले तुम 5 चीनी लेते थे, अब 4 लेनी पड़ेगी। सवाल कहता 1.5 किलो की कमी करनी पड़ती है, इन्हें अपनी खपत में 1.5 किलो की कमी करनी पड़ती है। 1 की वैल्यू 1.5, तो 5 की वैल्यू 7.5 और 4 की वैल्यू आ गई 6। यानी कि ये परिवार पहले 7.5 किलो चीनी खरीदता था, आज 6 किलो चीनी खरीदता है, तो 240 रुपए में 6 किलो का कीमत आएगी 40 रुपए पर केजी। ये चीनी की बढ़ी हुई कीमतें हैं, ये चीनी के बढ़े हुए रेट है बच्चे, ये चीनी के नए रेट हैं 40 रुपए किलो। अगर आपसे मैं पुराना मूल्य पूछता कि चीनी का पुराना कीमत कितना होगा, तो पुरानी कीमत के लिए आप 240 में 7.5 का भाग देते, एक जीरो कटती, 25 से काटते 3, 25 से काटते 25 निमा 225 96 और 32 रुपये आता रेट बच्चों बड़ा पुराना मूल्य है। अगर ये पुराना मूल्य पूछेंगे 32 रुपये, नया पूछेंगे 40 रुपये, दोनों बातें काउंट करनी आनी चाहिए, अपने आप पे दोनों बड़ी कंफर्टेबल हैं। अगली बात, एक तालिका द्वारा विभिन्न शहरों में 4 विभिन्न मल्टी ब्रांड स्टोर द्वारा बेचे गए 3 प्रकार के लैपटॉपों की संख्या है। लैपटॉप के ब्रांड हैं डेल का, एचपी का, लेनोवो का, स्टोर है ए बी सी डी और ये संख्या दी गई है। नंबर आपके लिए ठीक से विजिबल होंगे मैं उम्मीद करता हूं। थोड़ा मैं इन्हें जूम भी कर देता हूं ताकि इस ऊपर के मामले का तो कोई यूज नहीं है। ये लो, ये लो, अब ट्राई कर दो।
क्या कह रहा है, दिए गए महीने में स्टोर ए द्वारा बेचे गए लेनोवो लैपटॉप, ए द्वारा बेचे गए लैपटॉप लेनोवो है 50। उसी महीने में डी द्वारा बेचे गए लैपटॉप, डी द्वारा बेचे गए डेल लैपटॉप, डी द्वारा बेचे गए डेल लगभग कितने परसेंट ज्यादा है? अरे दोस्तों वो 50 है, ये 45 है, तो 50 45 से कितना ज्यादा है? आप कहना 5 ज्यादा है। कंपेयर कर रहा हूं 45 से एक बटा नौ, एक बटा नौ का मतलब होता है ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट। परसेंटेज की टेबल बार बार काम आ रही है, परसेंटेज की टेबल बार बार काम आ रही है, और मैं ये चाहता हूं कि मैं आपको लिखवा देता हूं बेटा, एक बार देखो। एक बटा दो का मतलब होता है पचास परसेंट, एक बटा तीन का मतलब होता है तैतीस सही एक बटा तीन परसेंट, एक बटा चार का मतलब होता है पच्चीस परसेंट, एक बटा पाँच का मतलब होता है बीस परसेंट, एक बटा छः का मतलब होता है सोलह सही दो बटा तीन परसेंट, एक बटा सात का मतलब होता है चौदह सही दो बटे सात परसेंट, एक बटा आठ का मतलब होता है साढ़े बारह परसेंट, एक बटा नौ का मतलब होता है ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट, एक बटा दस का मतलब होता है दस परसेंट, एक बटे ग्यारह का मतलब होता है नौ सही एक बटा ग्यारह परसेंट, एक बटे बारह का मतलब होता है आठ सही एक बटा तीन परसेंट। ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें बेटा ऐसे आपको याद होनी चाहिए ताकि जब थोड़ा सा आप इस सवाल को देखें तो तुरंत तरीके में नोट कर पाएं। जैसे एक बटे तेरह तो ये होता है सात सही नौ बटा तेरह परसेंट, हालांकि इसका यूज तो कम आता है। एक बटे चौदह का मतलब होता है सात सही एक बटा सात परसेंट। डायरेक्ट इस बात को इस प्रकार अप्लाई करना आपके लिए जरूरी है। एक बटा पंद्रह का मतलब होता है छह सही दो बटा तीन परसेंट, एक बटा सोलह का मतलब होता है छह सही एक बटा चार परसेंट। ये सिक्सटीन तक की बातें आप कम से कम लिख कर रखिएगा, ये चीज़ें तो आपको याद होनी चाहिए ताकि डायरेक्ट इनको एग्जाम में अप्लाई कर पाएं। अगला सवाल दोस्तों, तेईस नंबर सवाल आपके सामने है। निम्नलिखित आकृति में एबीसी एक अंतः त्रिभुज है। बेटा अंतः त्रिभुज का मतलब होता है जो एक सर्किल के अंदर बनाया गया है, एक सर्किल के इंस्क्राइब किया गया है, अंदर बनाया गया है। इसके तीनों पॉइंट इसकी परिधि पर मौजूद है, ये बात आपको पता लग गई, ठीक है।
डीई बिंदु सी पर वृत्त की स्पर्श रेखा है, ये डीई एक टेंजेंट जा रही है, डीई एक टेंजेंट जा रही है और आपको पूछा गया कौन सा कोण एसीडी के बराबर है। एसीडी ये ये एंगल थीटा तो ऐसा है, ये जो एंगल है एसीडी, ये वाला एंगल ये थीटा, ये किसके बराबर होगा दोस्तों? ये वाला एंगल जो है ना, ये हमेशा इस एंगल एबीसी के बराबर होगा। ये होती है alternate segment theorem. Alternate segment theorem का मतलब होता है बच्चे, ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम का क्या मतलब होता है कि किसी भी वृत्त की एक जीवा और एक स्पर्श रेखा द्वारा ये एंगल बनता है, ये इस जीवा द्वारा वृत्त के दूसरे खंड में बनाए गए कोण का बराबर होता है। डायरेक्ट ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम का सवाल पूछ लिया तो ये एंगल एबीसी के इक्वल होगा, ये एंगल दोस्तों एबीसी एंगल के इक्वल होगा। ABC is the correct answer, ABC is the right answer. बड़ी नॉर्मल से लेवल की बात थी, इसको सॉल्व करने के लिए कोई अलग से आपको कार्यक्रम करने की नीड नहीं है, ये एक बेसिक सेंस की बात है जो आपको ऑब्जर्व होनी चाहिए। इजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है 24 number question, x minus x cosec square तीस, एक प्लस कोसेक स्क्वायर तीस, कॉस स्क्वायर साठ, चार कोट स्क्वायर पैंतालीस माइनस सेक्स स्क्वायर साठ। ट्रिग्नोमेट्री वैल्यू पुट करनी है बेटा, आपको मान याद होने चाहिए। मान त्रिकोणमिति में आपको इन इन वैल्यूज के मान पता है तो डायरेक्ट वैल्यू पुट करने का सवाल है ये, और कुछ नहीं है। साइन तीस का मान होता है एक बटा दो, उसका उल्टा होगा कोसेक तीस। थोड़ी हेल्प कर दूं आपकी। एक्स कॉस तीस का मान दो, स्क्वायर करेंगे चार, ये हो गया चार एक्स प्लस एक बटा चार। कॉस साठ, देखिए कॉस का मतलब होता है, कॉस साठ का मतलब होता है एक बटा दो, स्क्वायर करूंगा एक बटा चार। कॉट पैंतालीस का मतलब चार माइनस सेक्स स्क्वायर साठ, सेक्स स्क्वायर का साठ का इसका उल्टा हो गया चार, ये लो जी चार और चार एलिमिनेट हो गए, खत्म। यहां से कहानी बन गई माइनस का तीन एक्स बटा में पांच बराबर एक बटा चार, एक्स आ गया माइनस का पांच बटे बारह। इतना छोटा सा सवाल था, वैल्यू अगर आपको पुट होनी चाहिए तो बात आपके लिए इजी है।
अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर बच्चे अपना मैथ्स का फाउंडेशन कोर्स चल रहा है दोपहर बारह बजे, बारह से लेकर डेढ़ बजे तक डेली, बारह से लेकर डेढ़ बजे तक डेली अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर हमारी मैथ की क्लास चल रही है। और रीजनिंग की क्लास के लिए आप रोज़ सुबह दस से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक पढ़ सकते हैं, टेन टू इलेवन थर्टी पढ़ सकते हैं दोस्तों। ये रीजनिंग की क्लास का फाउंडेशन टाइम है। दोनों बैच हमारे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर ऑनगोइंग है, आप इनको बेहतर तरीके में एंजॉय कर सकते हैं। एक वस्तु के मूल्य में 25% की कमी की गई। 25% का मतलब होता है चार रुपए से तीन रुपए कर दिया। अरे 25% की फ्रैक्शन वैल्यू का मतलब होता है एक बटे चार। कीमत आपने चार से तीन कर दी तो भैया वापस उसी रेट पे लाने के लिए एक बटा तीन की वृद्धि करनी पड़ेगी और एक बटा तीन का मतलब होता है तैतीस सही एक बटा तीन, thirty three one by three percentage. ये प्यारे बच्चों इस क्लास के पूरे सवाल आज के हो गए कंप्लीट। एक बेहतरीन पेपर का पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन मैंने आपको बताया। कल भी आपको इसी प्रकार की क्लास मिलेगी बच्चों, कल भी आपके लिए एक और सेशन होगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपने बातों को अच्छे से समझा होगा। फिलहाल बेटा आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बार में। तब तक शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। सब बच्चे पढ़ते रहिए, खुश रहिए।